Hello everyone, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। फ्रेंड्स, ये वीडियो है मंडे के दिन का और सुबह का टाइम है। अभी इस वक्त लगभग साढ़े आठ या नौ बज रहे होंगे। तो मैं यहाँ पर आ चुकी थी किचन में। किचन में काफ़ी ज़्यादा सामान फैला हुआ था, मतलब सुबह का जो भी होता है ना, नाश्ते के बाद का, बहुत ज़्यादा फैल जाता किचन। बच्चे चले गए थे स्कूल और सभी लोग चले गए थे, इसके बाद फिर मैं आई थी। तो किचन बहुत ज़्यादा फैला था, पूरे प्लेटफॉर्म में सारा सामान रखा हुआ है। तो वही मुझे साफ़ करना है, थोड़ा सा झटपट वाली क्लीनिंग करनी है, ऐसे ज़्यादा डीप क्लीनिंग नहीं कर रही हूँ। बाकी जो दिवाली की साफ़ सफाई है वो तो हो चुकी है थोड़ा थोड़ा करके पूरे घर की, और किचन का भी जो भी था सब सब कुछ हो चुका है। बस ऐसे ही नॉर्मल वाली क्लीनिंग करूँगी जो कि मैं डेली सुबह में करती हूँ। और खाना वगैरह जो भी बचा था तो उसको मैंने खाली करके और फिर जो भी कढ़ाई वगैरह निकली थी सबको रख दिया है धुलने के लिए। सुबह के ये वाले काम मेरे अभी हो रहे हैं और बाकी जो भी काम रहता वो सब तो हो चुका था ये सुबह के टाइम पे ही, जैसे घर की मेन जो साफ़ सफाई वगैरह होती है सुबह वाली क्लीनिंग। तो बच्चों के जाने के बाद, हस्बैंड के भी जाने के बाद, ये जो सुबह का सबसे ज़रूरी वाला काम होता है वो होता है किचन की सफाई। तो यहाँ पर देखिए सारा काम मेरा हो चुका है और पूरा किचन साफ़ करने के बाद आज मैं आप सभी के साथ में एक बहुत ही बढ़िया सा फेस पैक शेयर करूँगी। तो यहाँ पे चलिए पहले पूरा साफ़ कर लेते हैं, इसके बाद फिर ये काम करेंगे, क्योंकि फेस पैक वगैरह बनाओ फिर उसको लगाओ तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, इसलिए मैंने अपने सारे ज़रूरी काम कर लिए हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है आलू, और ये आधा आलू है, आधा मैं पहले यूज़ कर चुकी थी इसलिए ये अभी कटा हुआ है। तो आपको ले लेना है एक छोटा सा आलू। आलू को अच्छे से धो लेंगे और इसका छिलका निकाल लेना है, इस तरीके से छिलके को छील लेना है। इसके बाद भी फिर से आप दोबारा से इसको धुल लीजिए और छीलने के बाद इसको कद्दूकस कर लेना है या फिर पीस लेना है मिक्सी में। तो बारीक वाला कद्दूकस है तो बहुत अच्छा है, इससे सारा जूस इसका निकल जाएगा। अगर नहीं है तो आप मिक्सी में पीस भी सकते हैं, जैसे आप करना चाहें। हमें यहाँ पर आलू का रस चाहिए, आलू का जूस निकालना है पूरा। तो यहाँ पे मैंने इसको कद्दूकस कर लिया है और फिर ले लेना है एक कटोरी में बेसन। तो यहाँ मैं एक चम्मच बेसन ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत है हाथ में भी लगाना है तो आप ले सकते हैं ज़्यादा मात्रा में। यहाँ पे मैं एक चम्मच बेसन ले रही हूँ और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है सैंडलवुड पाउडर, यानी कि चंदन का पाउडर। और ये जो आलू हमने कद्दूकस किया था इसका जूस हम इसी में निकाल लेंगे।
तो एक से दो चम्मच के लगभग इसमें जूस निकल आएगा, जो कि पर्याप्त है ये फेस पैक बनाने के लिए। और यहाँ पे मैंने ये जूस डाल दिया है आलू का, अच्छे से हाथ से निचोड़ करके। और फिर इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के लगभग दही। ये घर का जमा हुआ अच्छा गाढ़ा वाला दही है, तो आधा चम्मच मैंने दही डाल दिया है। अगर आपको लग रहा है कि ये पेस्ट थोड़ा सा गाढ़ा है तो आप इसमें कच्चा दूध डाल सकते हैं थोड़ा सा, या फिर रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं, दो में से कोई भी चीज़। तो देखिए यहाँ पे ये जो फेस पैक है ना, ये रेडी हो गया है। और अब चलिए देखते हैं इसको लगाना कैसे है। तो सबसे पहले फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है, कोई क्रीम वगैरह नहीं लगी होनी चाहिए फेस में। और अब यहाँ पर ले लेना है ये आलू जिसका हमने जूस निकाल लिया था और ये जो बच गया था, इससे अब अपने फेस पे स्क्रब करना है। लगभग दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पूरे फेस पे इस तरीके से मसाज करना है। और आप नीचे इस तरीके से प्लेट लगा लें क्योंकि ये बार बार नीचे गिरेगा। तो इस तरीके से मैं अभी पूरे फेस पे इसे लगा ले रही हूँ लगभग दो से तीन मिनट के लिए। पूरे फेस में अच्छे से लगाना है, लिप में भी लगाना है, आँखों के चारों तरफ लगाना है। जहाँ भी आपको लगे कि थोड़ी सी टैनिंग हो गई है, गर्दन में भी, वहाँ पर आप इसे बहुत अच्छे से मसाज करिए दो से तीन मिनट के लिए। और मसाज करने के बाद फिर ये जो आलू के छोटे छोटे पीसेस हैं इसमें ना लग जाते हैं फेस पे, इसको हटा देना है, मतलब धुलना नहीं है, बस ऐसे ही निकाल देना है हाथों से, धुलना बिल्कुल भी नहीं है। और फिर इस पर अब लगा लेंगे फेस पैक जो अभी हमने तैयार किया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे अभी मैंने लगा लिया है फेस पैक। अच्छे से लगाना है, इसकी लेयर पतली लेयर नहीं लगाना है बिल्कुल भी, आ, पूरी आ, मोटी लेयर लगाना है, स्किन कहीं भी दिखनी नहीं चाहिए। और मैंने हाथ का यूज़ किया है, मतलब मैं ब्रश वगैरह नहीं रखती हूँ फेस पैक लगाने के लिए, कुछ भी ऐसे बालों में मेहंदी या फेस पैक वगैरह लगाने के लिए ब्रश का यूज़ नहीं करती हूँ। इस तरीके से मैंने देखिए हाथ से लगा लिया है। अच्छे से लगा लेना है गर्दन में चारों तरफ और फेस पे भी। इसके बाद इसको 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ देना है ऐसे ही नॉर्मल, मतलब फ़ैन के नीचे नहीं बैठना है, नॉर्मली इसको सूखने देना है। जब ये 20 मिनट तक सूख जाएगा अच्छे से तो यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा ना कड़क सा हो गया है और इसके बाद फिर इसे धुल लेंगे। और धुलते समय इसे डायरेक्ट ऐसे ही नहीं धुलना है, थोड़ा सा इसको पहले गीला कर लेना है। गीला करने के बाद हल्का सा इसको मसाज करते हुए फिर धुलेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने नॉर्मल पानी से इसको अच्छे से धुल लिया है मसाज करते हुए। और बस इसके बाद पानी को अच्छे से पोंछ लेंगे और फिर लगा लेते हैं अपना मॉइस्चराइज़र। और मैं यहाँ पर निविया सॉफ्ट का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ, जो कि मैं डेली यही यूज़ करती हूँ। तो मैं यहाँ पे मॉइस्चराइज़र लगा ले रही हूँ और आप देख सकते हैं फेस में फ़र्क है काफ़ी ज़्यादा। तो ये जो फेस पैक है ना बहुत ही बढ़िया है, इसमें आलू के रस का पूरा कमाल है। आपके फेस पे अगर ब्लैक कलर के स्पॉट्स आ गए हैं, अक्सर होता है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो थोड़ा थोड़ा चेहरे में स्पॉट्स आ जाते हैं, तो आप इसे रेगुलर यूज़ करें एक हफ़्ते तक रेगुलर यूज़ करें। इसके बाद फ़र्क देखिएगा, आपको फ़र्क ज़रूर दिखेगा। जहाँ पर भी आपके फेस में झाइयाँ हैं या फिर ब्लैक कलर के स्पॉट्स ना, उनमें काफ़ी हद तक आपको फ़र्क दिखेगा कि ये कम होना स्टार्ट हो गया है। तो ये जो आलू का रस है ना, बहुत ही कमाल की चीज़ है, बहुत बढ़िया है, लेकिन आपको इसको रेगुलर यूज़ करना होगा तभी इसका फ़र्क दिखेगा। चलिए आज के इस वीडियो में मैंने शेयर किया अपना फेवरेट फेस पैक, जो कि अभी कुछ टाइम से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। इसके फ़र्क मुझे ना बहुत दिख रहे हैं, इसलिए मैंने सोचा कि ये आपको बताना चाहिए आप सभी को। और इसके बाद फिर से मुझे लगना है अपने घर के काम में, छोटे मोटे काम। अभी ना मुझे ये सोफ़े का कवर जो है चेंज करना था। सोफ़े का कवर बहुत दिन से लगा हुआ था और मुझे इंतज़ार था कि दिवाली जस्ट आने वाली होगी, तभी मैं इसको चेंज करूँगी। और अगर चार पाँच दिन पहले अगर चेंज कर दो तो यहाँ पे क्या होता है ना, जैसे बच्चे यहीं पूरे टाइम रहते हैं स्कूल से आने के बाद, उनका पूरा टाइम यहीं निकलता है, क्योंकि यहाँ पे टीवी है ना, तो टीवी देखते रहते हैं और क्राफ्टिंग का काम, खाना पीना वगैरह सब कुछ यहीं पे होता है, तो फिर गंदा हो ही जाता है कितना भी बचा करके रखो। तो इसलिए मैंने अभी नहीं किया था। फिर मैंने सोचा जब दिवाली आने वाली होगी तो उस टाइम पे फिर मैं कर दूँगी। तो ये सोफ़े का कवर मैंने चेंज कर दिया, अच्छे से सोफ़े को झाड़ करके दूसरा कवर मैंने इस पर लगा दिया है। और ये जो कुशन के कवर हैं इनको भी निकाल करके मुझे वॉश करना है। तो बस यही थोड़ा सा काम रह गया था साफ़ सफाई का, बाकी तो जितना भी होता है दिवाली का साफ़ सफाई का काम वो मेरा हो चुका है। इतना तो ये सब तो चलता रहता है, मतलब डेली का काम है। तो ये सारे जो कवर निकले हैं ना, इनको मैं अब हाथ से वॉश करूँगी। आ, मतलब मैंने मशीन वगैरह नहीं लगाई है। आ, बाकी जितने भी ज़्यादा कपड़े थे वो सब वॉश हो चुके थे, इतना ही बस है, तो मैं इसको हाथ से ही वॉश कर ले रही हूँ। और आज मौसम इतना ज़्यादा ख़राब है ना, सुबह से बिल्कुल भी धूप नहीं निकली है, बहुत ही ज़्यादा मौसम ख़राब है। संडे को भी यही हाल था और मंडे को भी यही हाल था। हमारे यहाँ पे हल्की हल्की सी बूंदाबांदी भी जैसे हुई है, वैसे ज़्यादा तेज़ बारिश नहीं हुई है, लेकिन हल्की हल्की सी बूंदाबांदी हुई है। तो आज मौसम थोड़ा सा इस टाइप का हो रखा है। और वैसे अच्छा है मौसम, बहुत सुहाना सा, हल्की हल्की सी ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड भी नहीं है, हल्की। तो चलिए अब ये सारे कपड़े मैं सूखने के लिए डाल देती हूँ। उम्मीद तो नहीं है कि आज ये सूख पाएंगे क्योंकि बहुत ख़तरनाक मौसम है। और बस फिर कपड़े सुखाने के बाद फिर मैं आ जाती हूँ अंदर। और यहाँ पर अभी कुछ और छोटे मोटे ज़रूरी काम है मेरे किचन के। अभी सबसे पहले तो मैं लंच बनने के लिए रख देती हूँ, जिसमें दाल और चावल मैं बनाऊँगी। और इसके बाद ना यहाँ पे मलाई भी इकट्ठी हो गई है और आजकल मलाई बहुत जल्दी ज़्यादा हो, मतलब इकट्ठा हो जाती है। जैसे जिस बर्तन में मैं स्टोर करती हूँ ना, तो ये जल्दी भर जा रहा है, क्योंकि जैसे ठंड स्टार्ट हो चुकी है ना अक्टूबर से, मैंने बताया कि मलाई बहुत ज़्यादा अच्छी निकलती है, मोटी मलाई, तो इसलिए ये जो बर्तन है ना ये भर चुका था। तो ये जो मलाई का बर्तन है ये मैं फ्रिज में रखी थी और जब मुझे इसको आ, मिक्स करना होता है, मलाई से मक्खन निकालना होता है, तो मैं इसको लगभग आधे घंटे के लिए बाहर रख देती हूँ ताकि थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए, इसकी ठंडक कम हो जाए, वरना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है।
तो आधे घंटे पहले मैंने इसको रख दिया था बाहर और ये देखिए कुछ इस तरीके से अभी मक्खन मैंने निकाल लिया है, बहुत जल्दी मक्खन निकला है और इस तरीके से मैं इसको घुमाती जा रही थी, जस्ट दो मिनट में पूरा मक्खन निकल आया है। पानी डाल करके मैंने इसका सारा मक्खन धुल लिया है और इसके बाद फिर रख दिया है इसको पकने के लिए ताकि घी भी जल्दी से बन जाए। और साथ ही मैं अपने लिए लेकर के आई हूँ एक कटोरी छाछ। छाछ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा। जिस दिन मैं छाछ बनाती हूँ उस दिन तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि फिर इसको अगर रख दो फ्रिज में तो ये खट्टा हो जाता है। तो मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल करके और पी जाती हूँ एक कटोरी। इसके बाद फिर आऊँगी किचन के जो भी काम है वो निपटा लेते हैं। तो यहाँ पर जो घी है ना वो बन चुका था और घी बहुत ज़्यादा मात्रा में निकल रहा है, जो कि मुझे ना देख कर के बहुत खुशी होती है और मुझे बहुत अच्छा लगता है घी इस तरीके से बना करके और स्टोर करना। और ये चीज़ ना ठंड के मौसम में ही होती है, ठंड के मौसम में ज़्यादा मात्रा में घी निकलता है। तो देखिए बस यहाँ पे ये घी भी मैंने छान करके रख दिया है और इसके बाद अब मैं यहाँ पर लंच का जो भी काम है वो ख़त्म कर लेती हूँ। दाल चावल मैंने बना लिया था, सब्ज़ी मेरी सुबह की बनी हुई थी और जो छाछ निकला था ना उसमें मैं थोड़ा सा चीनी डाल दूँगी और बहुत थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा मैंने बूंदी डाल दी है और इसी का रायता बन जाएगा। तो बस यहाँ पर लंच का काम हो चुका था। लंच करने के बाद फिर मैं यहाँ पे लगी हूँ पुआ बनाने की तैयारी में और मुझे पुआ बनाना है। मौसम थोड़ा ठंडा है ना तो ऐसे कुछ फ्राइड और मीठा खाने का मन हो रहा था। तो यहाँ मैंने ले लिया है गेहूँ का आटा और ये नॉर्मल रोटी जिससे मैं बनाती हूँ ना वो वाला आटा है। तो लगभग तीन से चार कप के आसपास है इसमें गेहूँ का आटा। और दो कप मैंने लिया है गुड़ और गुड़ को मैंने बारीक टुकड़े में तोड़ लिया है ताकि ये आटे में अच्छे से घुल जाए और जल्दी मिक्स हो जाए। तो यहाँ मैंने गुड़ को छोटे टुकड़े में तोड़ लिया है और दो कप लिया है, लेकिन फिर बाद में मैंने थोड़ा सा और इसमें चीनी मिलाया था क्योंकि ये कम मीठा था। तो यहाँ पर इसको अच्छे से घोल करके और जैसे पकौड़े बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही घोल बना करके छोड़ देंगे लगभग आधे से एक घंटे के लिए, तो ये अच्छे से फूल जाएगा। इसके फिर बाद में पुए बनाएंगे। तब तक मैं भी थोड़ा सा अपना दूसरा काम कर रही थी, थोड़ा सा मैंने आराम किया और शाम हो गई थी, शाम के छः बज चुके थे। तो यहाँ पर कर लेते हैं शाम की संध्या बाती। और इसके बाद फिर मैं वॉक पे भी चली गई थी लगभग एक घंटे के लिए। वॉक से आने के बाद फिर मैं पुआ बनाऊंगी। और अभी मौसम ठंडा है ना तो ये ख़राब होने का भी चांस नहीं है, नहीं तो गर्मी अगर होती तो ये जल्दी ख़राब हो जाता। तो लगभग सारे काम मेरे हो चुके थे, तब फिर मैं आई थी किचन में पुआ बनाने के लिए। और ये वाला जो पुआ है ना ये घी में अच्छा लगता है। घी में जब हम इसको फ्राई करते हैं तो घी में जब भी आप कोई चीज़ फ्राई करते हो, पूड़ी पुआ कुछ भी, तो घी बहुत कम यूज़ में आता है। तो यहाँ पे आज मैं पुआ इसी से बना रही हूँ। जब भी मैं पुआ बनाती हूँ घी से ही बनाती हूँ, इससे पुआ का जो टेस्ट है ना वो और भी ज़्यादा मीठा आता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से एक एक करके मैं इसको करछी की हेल्प से इस पर गरम घी में डाल दे रही हूँ और मीडियम आंच में इसको पकाएंगे ताकि अंदर तक अच्छे से पक जाए। बहुत ज़्यादा इस पर नहीं डालना है, बस इतना कि जितना एक करछी में आ जाए थोड़ा सा, आ, मतलब जितना मात्रा में इसमें घी हो उसी हिसाब से इसमें ये घोल आप डाल दें। तो इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा करके ही घोल इस पर डाल रही हूँ। छोटे-छोटे पुआ मैं बना रही हूँ। छोटे-छोटे पुए ना बहुत अच्छे फूलते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा घी भी लेकर के करछी से और इसके ऊपर डालते जाएं और ये बहुत बढ़िया से फूल जाएंगे। और जो फूले फूले पुए बनते हैं ना वो बहुत ज़्यादा मीठे लगते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी सारे पुए मैंने बना करके रख लिए हैं और ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है इसलिए ये सारे चिपक से गए हैं। बहुत बढ़िया वाले पुए बने थे, बच्चों को बहुत अच्छा लगा। और इसके बाद जो भी किचन का काम था वो सब निपटा करके फिर मैं आ गई थी सब्ज़ी रखने के लिए। लास्ट काम मेरा सब्ज़ी का होता है, तो जब सब्ज़ी पहले आ जाती है तो मैं पहले रख देती हूँ, लेकिन जब थोड़ा देर से आती है ना तो फिर मैं ये सारा काम किचन का करने के बाद फिर मैं सब्जियों को रखती हूँ। तो सारी सब्जियाँ इस टाइम पे डंठल वगैरह तोड़ ओड़ के और फिर रख देते हैं फ्रिज में। और यहाँ पर अब सारा काम मेरा हो चुका है ख़त्म। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये व्लॉग यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में। Thanks for watching, bye bye, take care, good night.